नमस्कार दोस्तों, sports engineer में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम Test and measurement के रिवीजन का सेकंड पार्ट लेकर आ गए हैं। ये पूरी रिवीजन सीरीज का पांचों पार्ट है, जिसमें आपको लगातार physical education के रिवीजन के क्वेश्चन आंसर्स मिल रहे हैं। देखिए, रिवीजन जब भी हम करते हैं तो उसमें हम एक्सप्लेन ज़्यादा नहीं करते, उसमें हम ओनली रीड आउट करते हैं जो हमारा पहले पढ़ा हुआ है। तो आप कमेंट्स में इनके एक्सप्लेन के बारे में मत बोलिए रिवीजन सीरीज के अंदर, रिवीजन में हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। बाकी इसके जब हम अलग से वीडियो बनाएंगे Test and measurement टॉपिक की, तो उनमें डिटेल में इन सभी टेस्ट को हम पढ़ लेंगे, उनको डिस्कस कर लेंगे, जिससे कि आपको ये पूरा याद हो जाए। लेकिन अभी हम रिवीजन कर रहे हैं। ये रिवीजन कब देखा जाता है? जब आपकी एग्जाम नजदीक हो, तब आपको इन वीडियोस को देखना है, तब आपको इस सीरीज को देखना है, या फिर आपने कोई टॉपिक पढ़ लिया है उसके बाद में आपको इनका रिवीजन करना है। इसलिए ये वीडियोज आपके लिए बनाए जा रहे हैं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। आफर्ड का फुल फॉर्म है, पहला क्वेश्चन है आफर्ड की फुल फॉर्म के बारे में पूछा गया है, तो वो है American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance. इसको कई बार पूछते हैं, A A H P E R D, इसकी ये फुल फॉर्म है, आपको इसको ध्यान में रखना है। आफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट किसने बनाया? तो वो बनाया था Paul Hunsicker and Guy G Reef ने। ये इनके नाम है, इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है ऑफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट के 600 यार्ड रन वॉक में क्या मापा जाता है? देखिए, ऑफर्ड में एक 600 यार्ड रन या वॉक होती है, उसके अंदर हम क्या मापते हैं? परिसंचरण श्वसन सहन शक्ति, सर्कुलेटरी रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस हम मापते हैं ऑफर्ड का जो 600 यार्ड रन वॉक होती है उसके अंदर। स्ट्रेट नी सिटअप से क्या मापा जाता है? तो वो हम पेट या कूल्हे की पेशीय सहन शक्ति को मापते हैं। एब्डोमिनल और हिप की मस्कुलर एंड्योरेंस को मापते हैं हम स्ट्रेट नी सिटअप से। नेक्स्ट है लेग एक्सटेंशन मांसपेशियों की विस्फोटक शक्ति किससे मापा जाता है? देखिए, एक्सप्लोजिव पावर नापने की बात हो रही है कि हम लेग की एक्सटेंशन मसल की स्ट्रेंथ को हम किससे मापते हैं। राइट आंसर है standing broad jump. Standing broad jump की मदद से हम लेग एक्सटेंशन मांसपेशियों की विस्फोटक शक्ति को मापते हैं, या फिर एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ को, या फिर एक्सप्लोजिव पावर को हम नापते हैं। मिलर वॉल वॉली टेस्ट किसका स्किल टेस्ट है? तो वह है बैडमिंटन का। आप वॉली नाम से कंफ्यूज मत होइए, Miller wall volley test badminton से संबंधित है। फ्रेंच स्टाल्टर बैडमिंटन टेस्ट के दो टेस्ट बैटरी के नाम बताइए, तो वो हैं द सर्वर टेस्ट और द क्लियर टेस्ट। ये एक टेस्ट है, इसमें दो बैटरीज हैं, दो इसमें आइटम है जिनका नाम है द सर्वर टेस्ट और the clear test. French Stalter badminton test किसने और कब बनाया? तो ये बनाया था एस्टर फ्रेंच और एवलिन स्टाल्टर ने, जो कि 1949 में बनाया गया था। इनको आपको ध्यान में रखना है, सीधे यहां से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट है मिलर वॉल वॉली टेस्ट किसने और कब बनाया? तो वो बनाया था फ्रांसिस ए मिलर ने 1951 में। 1951 में फ्रांसिस ए मिलर ने मिलर वॉल वॉली टेस्ट बनाया था, जो कि बैडमिंटन से संबंधित है। लड़कों के लिए बनाए गए बास्केटबॉल टेस्ट के नाम बताइए, तो वो है Johnson basketball test, Knox basketball test और हैरिसन बास्केटबॉल टेस्ट। ये बॉयज के लिए बनाए गए बास्केटबॉल के टेस्ट हैं।
जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट किसने और कब बनाया? तो ये बनाया था एल विलियम जॉनसन ने, जो कि 1934 में, 1934 में एल विलियम जॉनसन ने जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट को बनाया था। नॉक्स बास्केटबॉल टेस्ट किसने और कब बनाया? तो ये 1937 में रॉबर्ट डी नॉक्स इन्होंने बनाया था 1937 में नॉक्स बास्केटबॉल टेस्ट को। नेक्स्ट है, पेनी कप टेस्ट का प्रयोग बास्केटबॉल के किस टेस्ट में किया जाता है? तो वो हम करते हैं नॉक्स बास्केटबॉल टेस्ट के अंदर। लड़कियों के लिए लेलिच बास्केटबॉल टेस्ट कब और किसने बनाया? तो वो बनाया था एविस लेलिक ने उन्नीस सौ बावन में। इसको आपको ध्यान में रखना है, लड़कियों का ये बास्केटबॉल टेस्ट है लेलिक बास्केटबॉल टेस्ट। भारत के किस खेल विशेषज्ञ ने हॉकी का स्किल टेस्ट बनाया? तो वो बनाया था हरबंस सिंह ने। हरबंस सिंह हॉकी टेस्ट नाम का एक टेस्ट होता है, तो ये हरबंस सिंह भारत से थे, इन्होंने एक टेस्ट बनाया था। हरबंस सिंह हॉकी टेस्ट में कौन सी टेस्ट बैटरीज प्रयोग की गई? तो उसमें dribbling and hitting test, dribbling and goal shooting test, ये दो टाइप की बैटरी या फिर दो आइटम होते हैं हरबंस सिंह हॉकी टेस्ट के अंदर। इसको आपको ध्यान में रखना है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है achievement test in field hockey for college women, ये किसने बनाया था? ये बनाया था मार्गरेट स्मिथ और एस्टर फ्रेंच ने। Achievement test in field hockey for college women, ये भी एक महिलाओं का टेस्ट है हॉकी के अंदर। इसको बनाया था मार्गरेट स्मिथ और एस्टर फ्रेंच ने। मैकडोनल्ड बॉलिंग सॉकर टेस्ट किसने और कब बनाया? तो ये बनाया था लॉयड जी मैकडोनल्ड ने उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर। सॉकर टेस्ट मतलब ये फुटबॉल का टेस्ट है। जॉनसन सॉकर टेस्ट किसने और कब बनाया? तो उन्नीस के अंदर जोसेफ आर जॉनसन, इन्होंने बनाया था जॉनसन सॉकर टेस्ट। टेनिस का डायर टेनिस बैकबोर्ड टेस्ट किसने और कब बनाया? तो ये बनाया था 1935 के अंदर जोआना टी डायर ने। इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है ब्रोअर मिलर टेनिस टेस्ट किसने और कब बनाया? तो 1950 के अंदर मैरियन आर ब्रोयर और डोना मे मिलर, इन दोनों ने मिलकर ब्रोयर मिलर टेनिस टेस्ट को बनाया था 1950 में। वॉलीबॉल के रसल लेंज वॉलीबॉल टेस्ट किसने और कब बनाया? तो 1940 में नाओमी रसल और एलिजाबेथ, इन दोनों ने बनाया था Russell Lange volleyball test. Brady volleyball test किसने और कब बनाया? तो ब्रैडी वॉलीबॉल टेस्ट बनाया था 1945 के अंदर जॉर्ज एफ ब्रैडी ने। परीक्षण उस गुण को मापे जिसके लिए उसका उपयोग किया जाता है, यह किसका अर्थ होता है? वैधता का। वैलिडिटी क्या होती है कि जिसका हम टेस्ट कर रहे हैं उसी को हम अगर टेस्ट कर रहे हैं वही हम सही तरीके से नाप रहे हैं, उसी को हम वैलिडिटी बोलते हैं टेस्ट के अंदर। ये काफी इंपॉर्टेंट होता है Test and measurement के अंदर। नेक्स्ट है, यदि एक ही व्यक्ति का वर्तमान परिस्थितियों में उसी परीक्षण से दो या दो से अधिक बार माप किया जाए और उसका परिणाम लगभग समान हो तो वह परीक्षण कहलाता है। उसको बोलते हैं विश्वसनीय परीक्षण, रिलायबल टेस्ट बोलते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि कोई हम मेजरमेंट कर रहे हैं वो दो या दो से अधिक बार सेम आ रहा है या फिर लगभग समान आ रहा है, उसको हम एक रिलायबल टेस्ट की श्रेणी में रखते हैं।
बारह मिनट समय अवधि का प्रयोग किसी परीक्षण में किस कारक को मापने के लिए किया जाता है? तो वो हम सहनशीलता मापने के लिए करते हैं। एंडोरेंस को मापने के लिए हम 12 मिनट का टेस्ट करते हैं, जो कि हम वॉकिंग या फिर जॉगिंग भी शामिल करते हैं। मानव शरीर की चर्बी मापन हेतु शरीर में कितने जगहों से नाप लिया जाता है? तो वो हम तीन जगहों से नाप लेते हैं। मानव शरीर के आकार तथा अनुपात को मापने की विधि कहलाती है, इसको हम एंथ्रोपोमेट्री बोलते हैं। ह्यूमन बॉडी के साइज और प्रोपोर्शन को मापने के लिए एंथ्रोपोमेट्री मेथड को हम यूज करते हैं। नेक्स्ट है, केबल टेंशन परीक्षण का उपयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? केबल टेंशन एक टेस्ट है, इससे हम क्या मापते हैं? स्ट्रेंथ मापते हैं। उससे स्ट्रेंथ को नापने के लिए हम केबल टेंशन टेस्ट का उपयोग करते हैं। हार्वर्ड स्टेप परीक्षण का उपयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? ये हम सहनशीलता एंडोरेंस को नापने के लिए करते हैं हार्वर्ड स्टेप टेस्ट का यूज। कॉलेज के युवकों हेतु लिए जाने वाले हार्वर्ड स्टेप परीक्षण में बेंच की ऊंचाई कितनी होती है? बीस इंच। बैलिस्टिक टेस्ट का प्रयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? तो वो हम लचीलापन फ्लेक्सिबिलिटी के लिए बैलिस्टिक टेस्ट का उपयोग हम करते हैं। नेक्स्ट है, खिलाड़ियों के प्रदर्शन में सुधार किया जा सकता है परीक्षण के द्वारा। टेस्ट से हम प्लेयर्स की परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हैं। बार बार उसको मेजर करते हैं और धीरे धीरे उसको मेजर करके हम उस पर स्टडी करते हैं और धीरे धीरे हम परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हैं। शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद में खिलाड़ियों की कृतित्व क्षमता, जिसको कि क्रिएटिविटी बोलते हैं, इसके मापन में कुशलता की परख करके विकसित करने में एवं प्रतियोगिताओं की भावना के विकास में आवश्यकता होती है। तो उसके लिए भी हम परीक्षण की मदद लेते हैं। टेस्ट की आवश्यकता होती है क्रिएटिविटी या फिर स्किल को मेजर करने के लिए। शारीरिक शिक्षा में खेलकूद का चयन करने, प्रशिक्षण योजना के निर्माण में एवं खिलाड़ियों के मार्गदर्शन में किसका महत्व है? परीक्षण का। टेस्ट का महत्व होता है कि हमें कौन सा स्पोर्ट्स लेना है, कौन से हमें ट्रेनिंग प्लान को फॉलो करना है और खिलाड़ियों के गाइडेंस के लिए भी टेस्ट इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट है, अच्छे परीक्षण के लक्षण क्या हैं? विश्वसनीयता, वैधता एवं वस्तुनिष्ठता, रिलायबिलिटी, वैलिडिटी और ऑब्जेक्टिविटी, ये तीन लक्षण होते हैं अच्छे टेस्ट के। Roger physical fitness test, offer youth physical fitness test एवं नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट का प्रयोग किसके परीक्षण के लिए किया जाता है? तो वो हम शारीरिक स्वास्थ्य के मापन में, फिजिकल हेल्थ की मेजरमेंट के लिए हम इन तीनों टेस्ट का उपयोग करते हैं। माप को व्यक्त करने के लिए आवश्यक क्या है? मात्रक एवं संख्यात्मक ज्ञान, यूनिट और न्यूमेरिकल वैल्यूज का हमें पता होना चाहिए। जब भी हम कोई टेस्ट कर रहे हैं तो उसको हम केजी में कर रहे हैं, मीटर में कर रहे हैं या फिर सेंटीमीटर में कर रहे हैं। इसके साथ साथ न्यूमेरिकल वैल्यूज 100, 200, 500, इन सभी का हमें नॉलेज होना चाहिए जब हम माप कर रहे हैं या फिर मेजरमेंट ले रहे हैं। समय की इकाई से क्या तात्पर्य है? वर्ष, माह, दिन और घंटे, ईयर, मंथ, डे और आवर, इसका मतलब होता है समय, जब हम टेस्ट एंड मेजरमेंट की बात करते हैं तब। नेक्स्ट है, शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद में स्पर्धाओं में स्थान का निर्धारण करने में एवं खेल क्षेत्रों के माप निर्धारित करने में किसका महत्व है? तो उसमें हम मापन का महत्व है। मेजरमेंट से ही हम किसी भी फील्ड का नाप ले सकते हैं या फिर कोई भी प्लेस का हम निर्धारण कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर जगह पे हम ग्राउंड बना सकते हैं या फिर कोई टूर्नामेंट करवाएंगे, वो सभी मापन पे डिपेंड होता है। शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद के क्षेत्र में किसका विशेष महत्व है? तो मापन का काफी महत्व होता है physical education फील्ड के अंदर। हॉकी मैदान की लंबाई चौड़ाई एवं वॉलीबॉल खेलों के मैदान की लंबाई चौड़ाई, यह सही उदाहरण है। ये दो एग्जाम्पल हमें दे रखे हैं कि हॉकी ग्राउंड के मेजरमेंट जो कि लंबाई और चौड़ाई है और वॉलीबॉल ग्राउंड के मेजरमेंट वो भी लंबाई और चौड़ाई है। ये किसका एग्जाम्पल है? मापन का। मेजरमेंट के दोनों एग्जाम्पल हैं। अगर आपको कोई बोले कि हॉकी का मेजरमेंट बताओ तो मेजरमेंट में ही आप लंबाई चौड़ाई बताते हो, इसलिए ये एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं। नेक्स्ट है, पुरुष और महिला खिलाड़ियों की स्वस्थता को मापने के लिए भारत सरकार द्वारा बनाया गया टेस्ट है, तो वो टेस्ट है नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। ये एक टेस्ट होता है जो कि नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के नाम से है। ये किस लिए है? इंडिया के अंदर मेल और फीमेल की स्वस्थता, उनके हेल्थ को नापने के लिए भारत सरकार द्वारा ये टेस्ट बनाया गया है। American Association of Health Physical Education and Recreation Dance का संगठन किसके द्वारा बनाया गया? ऑफर्ड की बात हो रही है, वो किसके द्वारा बनाया गया था? ऑफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट के द्वारा। व्यक्ति की लंबाई मापने का क्या उपकरण है? स्टेडियोमीटर। स्टेडियोमीटर से हम किसी पर्सन की हाइट को मेजर कर सकते हैं। ये एक डिवाइस होती है जिसकी हेल्प से हम हाइट को मापते हैं। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं। कमेंट्स में आप जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो, ये सीरीज आपको कैसी लग रही है। पीडीएफ आपको sports engineer नाम के जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उस पर मिली जाएगी। बाकी अगर वीडियो में आपको कुछ अच्छा लग रहा हो तो कमेंट कर सकते हैं, और आपके लिए अगर ये वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।